फ्रेंड्स, भारत के 1.4 बिलियन लोगों की प्रायोरिटीज और एस्पिरेशंस, ह्यूमन सेंट्रिक डेवलपमेंट पर उनकी आस्था, इंक्लूसिविटी और इक्वलिटी का हमारा कमिटमेंट, विश्व समृद्धि और विश्व के विकास का बहुत बड़ा आधार है। आज भारत दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है। दस साल पहले भारत इलेवेंथ पर था। आज दुनिया की हर प्रमुख रेटिंग एजेंसी का अनुमान है कि भारत अगले कुछ वर्षों में दुनिया की टॉप थ्री इकोनॉमी में जाएगा। दुनिया के लोग जो एनालिसिस करना है करते रहे, मेरी गारंटी है कि हो जाएगा। एक ऐसे समय में जब विश्व अनेक अनिश्चितताओं से घिरा हुआ है, तब भारत दुनिया में विश्व की एक नई किरण बनकर के उभरा है। भारत की प्राथमिकताएँ बिल्कुल स्पष्ट है। आज भारत की प्राथमिकता है sustainable industry, infrastructure and manufacturing. आज भारत की प्राथमिकता है new age skills, futuristic technology, AI and innovation. आज भारत की प्राथमिकता है green hydrogen, renewable energy, semiconductors, इसका पूरा इकोसिस्टम, इसकी एक झलक हम vibrant Gujarat global trade show में भी देख सकते हैं। और मेरा तो आग्रह है कि ट्रेड शो जरूर देखें, गुजरात के भी स्कूल कॉलेज के विद्यार्थी जरूर जाएँ। कल दिन में मैंने his excellency न्यूसी और his excellency Ramos Horta जी के साथ इस ट्रेड शो में काफी समय गुजारा है। इस ट्रेड शो में कंपनियों ने world class state of the art technology से बने प्रोडक्ट्स का निदर्शन किया है।
E mobility, startups, blue economy, green energy और स्मार्ट इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे ट्रेड शो में एक प्रकार से छाए हुए हैं। ये जितने भी सेक्टर्स हैं, इनमें इन्वेस्टमेंट के लिए आपके पास लगातार नए अवसर बन रहे हैं।